My dear students, आज हम आपके सामने एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं, जो है complement of the verb. Complement of the verb part third, कि कैसे नाउन एक कॉम्प्लीमेंट के रूप में कार्य करता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कॉम्प्लीमेंट कंप्लीट से बना है, कंप्लीट शब्द से, कंप्लीट का मतलब होता है पूरा करना और कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है पूरक। कि कॉम्प्लीमेंट के प्रयोग से किसी भी सेंटेंस का भाव पूर्ण हो जाए, अर्थ पूर्ण हो जाए, उसको हम कॉम्प्लीमेंट कहेंगे। कोई भी दिया गया अभिव्यक्ति है, कॉम्प्लीमेंट की सहायता से उसको पूरा कर दिया जाए, वही कॉम्प्लीमेंट कहलाता है। अब देखिए कॉम्प्लीमेंट की परिभाषा क्या होती है। Complement is a word which completes the meaning of the given expression. Complement एक ऐसा शब्द होता है जिससे या जो पूरा करता है, दिए गए अभिव्यक्ति के अर्थ को पूर्ण करता है, मीनिंग को पूर्ण करता है। गिवन एक्सप्रेशन की मीनिंग को पूरा करने का काम कॉम्प्लीमेंट करता है। आगे बात समझे। अब एक कॉम्प्लीमेंट जो होते हैं ये या तो नाउन होते हैं, क्या होते हैं? नाउन होते हैं, या तो प्रोनाउन होते हैं, या तो कोई ना कोई एडजेक्टिव होते हैं। बहुत ध्यान से सुनिएगा, वो या तो नाउन होते हैं, या तो प्रोनाउन होते हैं, या तो कोई ना कोई एडजेक्टिव होते हैं। बात समझ में आया? अभी जो कॉम्प्लीमेंट होते हैं ये दो तरीके से काम करते हैं, एक सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट और एक ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। एक सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ध्यान दीजिएगा, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट और एक ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, आगे बात समझिए, ये दो तरीके से कार्य करते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के रूप में कार्य करते हैं। ये देखना है कि जो कॉम्प्लीमेंट होते हैं या तो ये नाउन होते हैं, या तो प्रोनाउन, या तो एडजेक्टिव होते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ आ गई। अब आपके सामने हम कुछ सेंटेंस लिखे हैं, वो सेंटेंस क्या है? वो सेंटेंस ये है, देखिए ध्यान से, he is a teacher.
He is a teacher, I am happy, you are a doctor, this book is mine. आ गया समझ में? ये चार सेंटेंस आपके सामने लिखा हुआ है। इसमें is, M, are, is, ये सब वर्ब के रूप में आए हैं, लेकिन किस रूप में आए हैं? मेन वर्ब के रूप में आए हैं। जब कभी कोई वर्ब किसी भी सेंटेंस में अकेले आता है तो क्या होते हैं? वो हमेशा, वो हमेशा मेन वर्ब होते हैं, ठीक है। लेकिन ध्यान देना इसमें कि is, M, are, is जो लिखा है, इसमें एक वर्ब होता है वर्ब टू बी। अब इस वर्ब टू बी से इज बनता है, एम बनता है, आर बनता है प्रेजेंट टेंस में, वाज वर पास्ट टेंस में, been past participle, being present participle और बी। यही बी एक ऐसा बेस वर्ब है जिसके बहुत सारे, ढेर सारे क्या होते हैं, उसके रूप होते हैं। तो जब कभी वर्ब टू बी, ध्यान दीजिए, जब कभी वर्ब टू बी वाले is, am, are, was, were, been, being लिखा है, जो कुछ भी आपके सामने लिखा है, ये मेन वर्ब का काम करते हैं, मेन वर्ब का काम करते हैं। देखिए is, am, are, is main verb का काम करते हैं, तो इन्हीं को लिंकिंग वर्ब कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, इन्हीं को लिंकिंग वर्ब कहा जाता है। इसके मतलब वर्ब टू बी वाले जितने हैं ये क्या है, लिंकिंग वर्ब हैं। लेकिन लिंकिंग वर्ब और भी होते हैं, देखिए ध्यान से, जैसे taste, smell, seem, appear, sound, remain, be, become, ये भी क्या है, लिंकिंग वर्ब है। तो जब कभी ये मुख्य क्रिया का काम करते हैं तो इनको ही लिंकिंग वर्ब कहा जाता है। और लिंकिंग वर्ब हमेशा अपने साथ कॉम्प्लीमेंट लेता है, इस बात का हमेशा ध्यान रखिए, कॉम्प्लीमेंट लेता है, हमेशा कॉम्प्लीमेंट लेता है। लिंकिंग वर्ब, जो लिंकिंग वर्ब्स होते हैं, linking verbs are always followed by complement. ध्यान दीजिएगा हमारी बात कि linking verbs are always followed by complements. जितने भी लिंकिंग वर्ब होते हैं ये हमेशा अपने साथ कॉम्प्लीमेंट लेते हैं।
अब देखिए, अब वो कॉम्प्लीमेंट या तो नाउन होते हैं, या तो प्रोनाउन होते हैं, या तो कोई न कोई एडजेक्टिव होते हैं। अब सेंटेंस देखिए, he is a teacher, is क्या है आपका? Main verb, linking verb. A teacher क्या है? अब लिंकिंग वर्ब अपने साथ क्या लेते हैं? कॉम्प्लीमेंट लेते हैं। तो ये जो टीचर है ये क्या हुआ? कॉम्प्लीमेंट हुआ किसका? ही का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। क्या हुआ? सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। इस सब्जेक्ट का ये कॉम्प्लीमेंट हुआ टीचर। अब दूसरा देखिए, I am happy, I am क्या है आपका? लिंकिंग वर्ब। लिंकिंग वर्ब हमेशा क्या लेता है? कॉम्प्लीमेंट लेता है। तो हैप्पी क्या है आपका? कॉम्प्लीमेंट है। किस रूप में आया है? एडजेक्टिव। तो किसका कॉम्प्लीमेंट है? आई का कॉम्प्लीमेंट है, सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है। ठीक है। तीसरा देखिए, you are a doctor, are क्या है? लिंकिंग वर्ब है। लिंकिंग वर्ब हमेशा क्या लेता है? कॉम्प्लीमेंट लेता है। तो कॉम्प्लीमेंट क्या है? डॉक्टर। किसका? किसका? यू का यू का कॉम्प्लीमेंट है डॉक्टर, सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है। अब देखिए, this book is mine, main verb, इसको लिंकिंग वर्ब, लिंकिंग वर्ब हमेशा अपने साथ कॉम्प्लीमेंट लेता है, लेकिन किस रूप में आया है? प्रोनाउन के रूप में आया है, सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है, this book का कॉम्प्लीमेंट है। आ गया समझ में? इसके अलावा जितने भी आपके लिंकिंग वर्ब और भी हैं, taste, smell, seem, appears, sound, be, become, जितने हैं ये सब अपने साथ हमेशा कॉम्प्लीमेंट लेते हैं। ध्यान दीजिए, जैसे एग्जांपल देखिए, it appears, appears आपका लिंकिंग वर्ब है। क्या है? लिंकिंग वर्ब। और लिंकिंग वर्ब अपने साथ क्या लेता है? हमेशा कॉम्प्लीमेंट लेता है। क्या लेता है? कॉम्प्लीमेंट लेता है। अब ये प्रॉपर क्या है आपका? कॉम्प्लीमेंट। वो क्या होंगे? या तो नाउन, या तो एडजेक्टिव, या तो प्रोनाउन। एडजेक्टिव है। He will remain silent. अब देखिए रिमेन क्या है? लिंकिंग वर्ब है, और लिंकिंग वर्ब हमेशा क्या लेता है अपने साथ? कॉम्प्लीमेंट लेता है। लेकिन ये विल क्या है? हेल्पिंग वर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब है, ये कॉम्प्लीमेंट लेता है, कॉम्प्लीमेंट लेता है। फिर देखिए he will always be happy, तो ये बी क्या है? आपका लिंकिंग वर्ब है, लिंकिंग वर्ब है, और लिंकिंग वर्ब हमेशा अपने साथ ऑब्जेक्ट लेता है हैप्पी, तो किस रूप में आया है? एडजेक्टिव के रूप में आया है। साइलेंट भी एडजेक्टिव रूप में आया है। The mango taste sweet, taste क्या है? लिंकिंग वर्ब है, और लिंकिंग वर्ब हमेशा अपने साथ ऑब्जेक्ट लेते हैं। ये स्वीट क्या है आपका? एडजेक्टिव है। ये स्वीट आपका क्या है? एडजेक्टिव है। और एडजेक्टिव है, ये एडजेक्टिव है तो ये लिंकिंग वर्ब अपने साथ कॉम्प्लीमेंट लेते हैं, और कॉम्प्लीमेंट या तो नाउन होते हैं, या तो प्रोनाउन, या तो एडजेक्टिव होते हैं।
आगे बात समझ। तो ये तो आपका हो गया, जैसे बताया ना कॉम्प्लीमेंट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गए। अब दूसरा जो आता है वो आपका आता है ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। क्या होता है? Object complement. Object complement क्या होते हैं? ऐसे कॉम्प्लीमेंट होते हैं जो ऑब्जेक्ट का बोध कराते हैं। ऐसे कॉम्प्लीमेंट होते हैं जो ऑब्जेक्ट को रिफर करते हैं। जैसे देखिए, I painted, I painted this chair white. अब देखिए ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपका मेन वर्ब है, और ये क्या है आपका ऑब्जेक्ट है, और ये ऑब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है व्हाइट। क्या है ये? ऑब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है व्हाइट एडजेक्टिव के रूप में। फिर देखिए, he made Mohan, he made Mohan monitor, he made Mohan monitor, he made Mohan monitor. अब ये क्या है? मोहन आपका क्या है? ऑब्जेक्ट है, और ये ऑब्जेक्ट का क्या है? मॉनिटर, कॉम्प्लीमेंट है, नाउन के रूप में आया है। बात समझ में आ गया ना? जैसे आ गया Pandavas, Pandavas named the city, the city, the city Indraprastha, Indraprastha, Prastha, T H A, Prastha, Indraprastha, T H A, Indraprastha. अब देखिए, Pandava named the city Indraprastha, तो पांडव क्या है आपके? सब्जेक्ट है। ये क्या है? मेन वर्ब है। ये क्या है? ऑब्जेक्ट है। इस ऑब्जेक्ट की विशेषता, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का एक क्या है? कॉम्प्लीमेंट है। सॉरी, ये ऑब्जेक्ट का क्या है? इंद्रप्रस्थ क्या है? कॉम्प्लीमेंट है। किस रूप में आया है? नाउन के रूप में आया है। तो इस प्रकार जो कॉम्प्लीमेंट होते हैं ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होते हैं और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होते हैं। लेकिन और ध्यान देना, इसमें क्या चीज ध्यान देना है कि ये जो वर्ब होते हैं, ये जो वर्ब होते हैं, एक वर्ब होता है ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव, एक होता है इनट्रांजिटिव और एक होता है लिंकिंग। बहुत ध्यान से सुनिएगा। तो लिंकिंग वर्ब हमेशा अपने साथ क्या लेते हैं? कॉम्प्लीमेंट लेते हैं। लिंकिंग वर्ब हमेशा अपने साथ क्या लेते हैं? कॉम्प्लीमेंट लेते हैं। ये क्या होते हैं? स्टेटिक होते हैं। क्या होते हैं? स्टेटिक। लेकिन जो ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब होते हैं ये हमेशा एक्शन वर्ड होते हैं। कैसे वर्ड होते हैं? एक्शन वर्ड होते हैं, जो हमेशा अपने साथ क्या लेते हैं? एडवर्ब ऑफ मैनर लेते हैं।
बहुत ध्यान से समझिएगा, जितने भी ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब होते हैं या एक्शन वर्ड होते हैं, और एक्शन वर्ड होने के कारण ये हमेशा एडवर्ब ऑफ मैनर लेते हैं। एडवर्ब ऑफ मैनर, जैसे ही वॉक्ड स्लोली, बात समझ में आया? He lived happily, adverb of manner लेते हैं, एडवर्ब ऑफ मैनर लेते हैं। लेकिन जो लिंकिंग वर्ब होते हैं ये हमेशा अपने साथ कॉम्प्लीमेंट लेते हैं, और जो एडजेक्टिव होते हैं या नाउन होते हैं, ध्यान दीजिएगा, जो एडजेक्टिव या नाउन होते हैं, जैसे इट, इट साउंड्स, ये साउंड क्या है? लिंकिंग वर्ब है। ये साउंड क्या है? लिंकिंग वर्ब है। तो अपने साथ क्या लेगा? अपने साथ हमेशा एडजेक्टिव लेगा। इट साउंड्स गुड या इट साउंड्स नाइस, ऐसा नहीं लिखेंगे आप इट साउंड्स नाइसली, ऐसा नहीं, क्योंकि जो लिंकिंग वर्ब होते हैं ये हमेशा एडजेक्टिव लेते हैं या नाउन लेते हैं। बात समझ में आया? कॉम्प्लीमेंट के रूप में। लेकिन जो ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब होते हैं इनको एक्शन वर्ड कहा जाता है, ये हमेशा एडवर्ब ऑफ मैनर लेते हैं। देखिए इसे लिखा है, एडवर्ब ऑफ मैनर लेते हैं। ये बात आपके समझ में आ गई होगी। Thank you, that's all.